अंतिरश्टी गीता महुतसर्व 2020 का आज दीपदान के साथ ही समापन हो गया ब्रम सोवर का पावंतट आज लाखो दियों की रोशनी से रोशन हुआ शंकनाद और गीता महारती के बीच मुखे मंतरी मनोहुरलाल ने दीपदान किया इस दीपदान के साथ ही परंपरानुसार अंतरश्टी गीता महुतसर्व 2020 भी समपन हुआ गीता महुतसर्व के आज आखरी दिन महारती के संध्या में दीपदान मुखे आकर्शन का केंद रहा इस दोरन मेडिया से बाचीत करते हुए मुखे मंतरी मनोहुरलाल ने प्रदेश वासियों को दीपवतसर्व जन्ती समारों की शुप काम नाएं दी और कहा कि धर्मक्षित्र कुरक्षित्र में गीता जन्ती का ये समारों दीपवतसर्व की कारण बहुत अध्भुद रहा और लाखो दीपों की दीप माला से ब्रह्म सोवर ही नहीं कुरक्षित्र का द्रिशे अध्भुत नजर आया सर्थी सीम ने काया कि कोविड-19 के कारण अंतराश्टी गीता महुतसर्व की कारेकरमों को इस बार छूता किया गया लेकिन आने वाली समी में गीता मनीशी स्वामी ग्यानानंद के सानिध्य में गीता महुतसर्व को और भवे तरीके से आयो जित किया जाएगा आज एक बहुत ही एक विलक्षन द्रिश्चा में देख रहे हैं यहां कितना भावना से उत्परोथ कि ब्रम्स रोवर के यहां आरती के समय में आज जीता जन्ती का दिन है और लगबग धाई लाख दीपक से प्रकाश उत्सव दीप उत्सव यहां हुआ है एक पहली बार यह कारकम किया हमने आरती के समय और मैं समझता हूँ कि कोरोना के कालन से हमको थोड़ा इसको छोटा करना पड़ा स्वामी जी से मैंने चर्चा की है कि अगले वर्ष इसको और ज़्यादा भववे करेंगे अंतरश्टी गीता महुतसब 2020 के समापन समारों पर संधे कालीन आरती के तुरंत बाद ब्रमसोवर के तट से रंग बिरंगे हिंडोले हवा में छोड़े गए इन हिंडोलों से निकलने वाली रोशनी ने ब्रमसोवर की फिज़ा को और भी रंगीन कर दिया पंजब के से टीवी चन्डिगर के लिए कुरक्षित से अशोक यादव की रिपोर्ट